हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के। आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन आर्मी का मॉडल टेस्ट पेपर और मॉडल टेस्ट पेपर नंबर रहेगा 17 ये, और स्पेशली ये रहेगा सोल्जर जीडी और ट्रेडमैन के लिए। पूरे 50 प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट रहेगा, तो तैयारी अपनी कर लीजिएगा। टारगेट आपके लिए रहेगा 45 क्वेश्चन का। तो चलिए देखते हैं कितने क्वेश्चन आपके सही रहते हैं और सभी क्वेश्चन जो है आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है और नए लेवल के और नए पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन है। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन ए से, जहां आपके जीके के 15 क्वेश्चन रहेंगे। आपके लिए टारगेट जीके के 15 में से 15 का रहेगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से आंसर बताइए। क्वेश्चन है the right to information act was enacted in which year. सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष बनाया गया था? ऑप्शन आपके हैं 2005, 2007, 2008 या फिर 2010 में। जल्दी से बताइए, सूचना का अधिकार अधिनियम जो है the right to information act कब बनाया गया था? 2005 में बनाया गया था। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका राइट रहेगा। और दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा, जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, which is the Upaveda of Samaveda. Samaveda का उपवेद कौन सा है? ऑप्शन आपके हैं गंधर्व वेद, धनुर्वेद, शिल्प वेद या फिर आयुर्वेद। जल्दी से बताइए सामवेद का उपवेद कौन सा है? तो गंधर्व वेद जो है ये सामवेद का उपवेद है। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों गंधर्व वेद इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, टोडाबेटा किस भारतीय राज्य की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? Doddabetta is the highest mountain peak of which Indian state? Option है सिक्किम, नागालैंड, केरल या फिर तमिलनाडु। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टोडाबेटा भारत की किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी है। ऑप्शन नंबर डी तमिलनाडु दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, the real name of Shahjahan was. Shahjahan का वास्तविक नाम क्या था? ऑप्शन आपके हैं फरीद, अहमद, खुर्रम या फिर मुर्शीद खान। जल्दी से बताइए शाहजहां का वास्तविक नाम क्या था? खुर्रम खां था। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका राइट रहेगा। और दोस्तों आप सभी के लिए आर्मी ई स्पेशल बुक लॉन्च कर दी गई है, जिसमें आपको जो है थर्टी और माफ कीजिए twenty five original question paper, thirty आपके मॉडल टेस्ट पेपर, तीन हजार जीके और जीएस के वन लाइनर क्वेश्चन और एक हजार जीके और जीएस के एमसी क्वेश्चन मिलेंगे, जो कि 99 में मिलेंगे। इसके लिए ज़्यादा डिटेल के लिए आप जो हमें व्हाट्सएप कर सकते हो इस नंबर पर, या आप हमें पेमेंट फ़ोनपे, पेटीएम, यूपीआई कहीं से भी कर सकते हो। और ज़्यादा डिटेल के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो।
चलिए क्वेश्चन नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, which river project is constructed on Krishna river. Krishna नदी पर कौन सी नदी परियोजना निर्माण किया गया है? कौन सी नदी परियोजना का निर्माण किया गया? ऑप्शन आपके हैं नागार्जुन सागर परियोजना, उकाई परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना या फिर हीराकुंड परियोजना। इनको डिटेल में बता देता हूं। कृष्णा नदी पर जो है कौन सी नदी बनाई गई है, माफ कीजिए, कृष्णा नदी पर कौन सी नदी परियोजना बनाई गई है? नागार्जुन सागर परियोजना जो है कृष्णा नदी पर बनाई गई है। उकाई की बात करते हैं, उकाई परियोजना जो है ये कौन सी नदी पर बनाई गई है? मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये ताप्ती नदी पर बनाई गई है। फिर बात करते हैं दामोदर घाटी परियोजना की, तो ये दामोदर नदी पर बनाई गई है, भूलेगी नहीं। फिर हीराकुंड आपके एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट हर साल पूछी जाती है। तो हीराकुंड परियोजना जो है ये कौन सी नदी पर है? ये महानदी पर बनाई गई है। कौन सी? महानदी पर ये बनाई गई है। वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से सभी दोस्त जो है वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, Shahnama was written by, Shahnama किसके द्वारा लिखा गया था? ऑप्शन है अलबरूनी, फिरदौसी, अमीर खुसरो या फिर अनु फजली या फिर अबुल फजली। शाहनामा किसके द्वारा लिखी गई थी? फिरदौसी द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर सात है, Who was the Viceroy of India at the time of the Quit India Movement? Bharat छोड़ो आंदोलन के समय भारत का वायसराय कौन था? ऑप्शन है माउंटबेटन, वेवले, लिनलिथगो या फिर वेलिंगटन। जल्दी से बताइए, क्विट इंडिया मूवमेंट के समय जो है भारत का वायसराय कौन था? लिनलिथगो था। ऑप्शन नंबर सी लिनलिथगो इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, Navy Day is observed on या फिर Navy Day is celebrated on, नौसेना दिवस मनाया जाता है दिसंबर चार को, अक्टूबर अट्ठाईस को, नवंबर सात को या फिर नवंबर चौदह को। नेवी डे मनाया जाता है। तो भारतीय नौसेना दिवस जो है कब मनाया जाता है? हर साल चार दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, Thomas Cup is associated with, Thomas Cup संबंधित है। ऑप्शन आपके हैं बिलियर्ड से, टेबल टेनिस से, लॉन टेनिस से या फिर बैडमिंटन से। जल्दी से बताइए थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, the first English newspaper in India in the year 1780 was the, वर्ष सतारह सौ अस्सी में भारत का पहला अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था? ऑप्शन आपके हैं Calcutta Gazette, Bengal Gazette, Bengal Journal या फिर बम्बई हेरोल्ड। तो भारत का पहला समाचार पत्र था बंगाल गजट और ये पहला अंग्रेजी समाचार पत्र था जो कि 1780 में जेम्स हिकी द्वारा प्रकाशित किया गया था। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने है, Tungabhadra is a tributary of which river? Tungabhadra नदी किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन है महानदी, नर्मदा, ताप्ती या फिर कृष्णा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो तुंगभद्रा जो है किस नदी की सहायक नदी है? कृष्णा नदी की सहायक नदी है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसका राइट और रहेगा। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है, When is World Health Day observed every year? विश्व स्वास्थ्य दिवस हर साल मनाया जाता है 8 अप्रैल को, 10 दिसंबर, माफ करिए 8 अप्रैल को, 10 अप्रैल को, 7 अप्रैल को या फिर 9 अप्रैल को। जल्दी से बताइए, वर्ल्ड हेल्थ डे विश्व स्वास्थ्य दिवस हर साल कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने है, देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? Which is the largest commercial bank of the country या फिर bank of the India. Option है Reserve Bank of India, State Bank of India, HDFC bank या फिर आईसीआईसीआई बैंक। तो यहां पर पूछा हुआ है सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है, तो राइट आंसर क्या रहेगा? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय State Bank. Option number B दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17, माफ कीजिए 14 आपके सामने है, ताप का एसआई मात्रक होता है। The SI unit of temperature is option है केल्विन, एम्पियर, कैंडेला या फिर गैलरी। ताप का एसआई मात्रक क्या होता है? केल्विन होता है। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने है, नाभिकीय रिएक्टर सबसे पहले किसने बनाया था? अब बात हो रही है नाभिकीय रिएक्टर की, किसने सबसे पहले बिल्ड करा था? First who build the first nuclear reactor. Option है रदरफोर्ड, हेनरी बेकरेल, एनरिको फर्मी या फिर ऑटो डॉन। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? नाभिकीय रिएक्टर, माफ करें, नाभिकीय रिएक्टर सबसे पहले किसके द्वारा बनाया गया था? एनरिको फर्मी द्वारा बनाया गया था। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका राइट रहेगा। जल्दी से बताइए जीके के 15 में से कितने क्वेश्चन आपके राइट थे। अब सेशन सी बी स्टार्ट होता है, जनरल साइंस के 15 क्वेश्चन रहेंगे, 16 से 30, 15 में से कितने क्वेश्चन आपके राइट होते हैं सेशन खत्म या फिर सेशन बी खत्म होने के बाद आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने है, टीबी के बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले किसने करी थी या टीबी की बैक्टीरिया की खोज किसने करी थी? ऑप्शन है Christian Barnard, Edward Jenner, Robert Koch या फिर James Ward. Who discovered the bacteria of TB? तो टीबी के बैक्टीरिया की खोज है किसके द्वारा करी गई थी? रॉबर्ट कोच द्वारा करी गई थी। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने है, अनेंथोलॉजी किसके अध्ययन को कहा जाता है? The ornithology is the study of what is called it. Option है रेशम कीट, मधुमक्खी पालन, फलों के अध्ययन को या फिर पुष्पों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? अनेंथोलॉजी कहा जाता है। तो option number D flower study या फ्लावर की स्टडी को क्या कहा जाता है? अनेंथोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आपके सामने है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का सूत्र होता है और कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को सामान्य रूप में किस नाम से जाना जाता है? कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन डिस्कस नहीं करूंगा। What is the formula of calcium sulphate hemihydrate? तो option number D C A S O four dot one upon two H two O जो होता है इसका सूत्र होता है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने है, मनुष्य किस श्रेणी से संबंधित है? Human beings belong to which category? मानव जो है कौन सी श्रेणी में आते हैं? सर्वभक्षी, मांसाहारी, शाकाहारी या फिर जूप्लांकटन में। तो मानव जो है ये कौन सी श्रेणी में आते हैं? ऑमनीवोरियस में आते हैं, यानी सर्वभक्षी में आते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे यहाँ क्वेश्चन पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने है, Systema Naturae is written by. Systema Naturae किसके द्वारा लिखी गई थी? ऑप्शन आपके हैं लीनियस द्वारा, अरस्तु द्वारा, हिप्पोक्रेटस द्वारा या फिर डार्विन द्वारा। सिस्टमा नेचुरे लिखी गई थी किसके द्वारा? लीनियस द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपके सामने है, rubber is obtained from. Rubber dash से प्राप्त की जाती है। रबड़ किसके द्वारा प्राप्त की जाती है? रेजिन द्वारा, पैक्टिन द्वारा, लैक्टस द्वारा या फिर सेलुलोज द्वारा। तो किसके द्वारा रबड़ प्राप्त की जाती है? लैक्टस द्वारा प्राप्त की जाती है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, penicillin was discovered by. Penicillin की खोज किसके द्वारा करी गई थी? ऑप्शन आपके हैं पाश्चर द्वारा, रोनाल्ड रॉस द्वारा, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो पेनिसिलिन क्या है? एक एंटीबायोटिक है जिसकी खोज किसने करी थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने करी थी। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस आपके सामने है, which acid is found in ant sting.
एंट स्टिंग चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑक्सैलिक अम्ल, मैथनोइक एसिड, लैक्टिक एसिड या इनमें से कोई नहीं। चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मैथनोइक एसिड पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने है, By whom was the telescope invented? Telescope का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है Hans Lippershey, G Marconi, Michael Faraday या फिर अलेसेंड्रो वोल्टा। जल्दी से बताइए टेलीस्कोप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? हैंस लिप्रेशी द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने है, आकाश तथा समुद्र किसके कारण नीला दिखाई देता है? बात किसकी हो रही है? आकाश और समुद्र की नीला किसके कारण दिखाई देता है? Due which due to which the sky and the sea appear blue. किसके कारण? अपवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण या इनमें से कोई नहीं। तो आकाश और समुद्र नीला किसके कारण दिखाई देता है? प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है या स्कैटरिंग के कारण दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है, रेडियो सक्रियता का पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? Who first discovered the radioactivity? Option है Madame Curie, Einstein, Rutherford, Henri Becquerel या इनमें से कोई नहीं। बात हो रही है रेडियो एक्टिविटी की सबसे पहले डिस्कवर किसने करा था? तो इसका डिस्कवर सबसे पहले करा था किसने? हेनरी बेकरेल ने। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 आपके सामने है, समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। What is the focus length of a plane mirror? Zero, infinity, one centimetre या 1 मीटर। और याद रखिएगा समतल दल या फिर जो प्लेन मिरर होता है उसकी फोकस लेंथ जो होती है अनंत यानी इंफिनिटी होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने है, सबसे अधिक उपग्रह किस ग्रह के हैं? Which planet has the most satellite? Shani, शुक्र, बृहस्पति या फिर वरुण। यहां पर चेंज हो जाएगा तो क्या बृहस्पति नहीं होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर रहेगा शनि। शनि ग्रह के वर्तमान में सबसे अधिक उपग्रह हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा।
क्वेश्चन नंबर उनतीस आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस है जो सामान्य लाइट बल्बों में पाई जाती है? Which one of the following is an inert gas commonly found in light bulb? Oxygen, hydrogen, radon या फिर आर्गन। राइट आंसर क्या रहेगा? तो सभी को पता है आर्गन जो है ये बल्बों में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। लास्ट क्वेश्चन है जनरल साइंस का, सेरेब्रम निम्न में से किसका है या किसका भाग होता है या ना इनमें से किससे संबंधित है? Cerebrum is related to which of the following, liver, heart, brain या इनमें से कोई नहीं। तो सेरेब्रम का संबंध किससे होता है? ब्रेन से होता है यानी मस्तिष्क से होता है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। जल्दी से बताइए साइंस के पंद्रह क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके राइट थे। दोस्तों नेक्स्ट है सेक्शन सी, पंद्रह मैथमेटिक के क्वेश्चन अपने लेवल से करवाऊंगा तो आपको अपने हिसाब से करने हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, पच्चीस पैसे एक रुपए के कितने बराबर है? तो सीधा बात हो रही है एक रुपए की, तो ठीक है एक रुपए की बात हो रही है कितने, पच्चीस पैसे की। तो एक रुपए में कितने पैसे होते हैं? सौ पैसे होते हैं, जो कि किसके बराबर है? ठीक है मान सकते हैं पच्चीस पैसे के बराबर है। तो सौ पैसे बटा पच्चीस आपका हो जाएगा, माफ कीजिए सौ पैसे नहीं, पच्चीस बटा बराबर की बात हो रही है, ठीक है एक रुपये किसके बराबर है? पच्चीस पैसे के बराबर है। तो सौ पैसे कितने हो जाएंगे? सौ पैसे का हो जाएगा पच्चीस बटा सौ हो जाएगा, तो पच्चीस से कटेगा चार आएगा, एक बटा चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या? Option number B. Next question आपका सामने, उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से सभी दोस्त जो है वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। क्वेश्चन है, छोटी से छोटी संख्या क्या होगी जिसको आठ सौ बयासी से भाग देने पर वह पूर्ण वर्ग बन जाए? बोलता है आठ सौ बयासी को भाग देने से पूर्ण वर्ग बन जाए तो तीन से भाग देंगे, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, ठीक है कितने, तीन दूनी तीन दूनी छः हो जाएंगे, यहाँ दो कैरी बच जाएंगे, फिर आपका आठ क्या आ गया, आठ चौके बत्तीस, सात चौके अट्ठाईस, सात चौके माफ करिए सात चौके अट्ठाईस होते हैं, छः अठारह होते हैं, सात इक्कीस होते हैं, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ आठ आपके चौबीस हो गए, या आपका चौबीस कैरी घटा कितना आ गया, यहाँ से आ गया चार बाकी चौबीस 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 चौबीस, नौ ते सताइस, सताइस, ठीक है नौ से कट जाएगा, सताइस आ गया तो आपका पूरा नहीं कट रहा, ठीक है बारह और कैरी, ठीक है अट्ठाईस नौ, ये भी नहीं बढ़ रहा, ठीक है ये वर्ग नहीं बढ़ रहा। फिर आपका आता है दो से, ठीक है मैं हिसाब से ऑप्शन के हिसाब से करना हूँ, पर आपको करना है सबसे पहले छोटे से, तो आठ सौ बयासी को सीधा दो से करोगे तो दो सौ काटोगे चार, चार और एक से कट जाएगा, और चार सौ इकतालीस जो होता है किसका स्क्वायर होता है, इक्कीस का स्क्वायर होता है, तो पूर्ण वर्ग बन जाएगा, परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा किसका, दो से भाग देने पर। ऑप्शन नंबर बीस का राइट रहेगा।
नेक्स्ट है दो की पावर दो, इसकी भी पावर ना, मा, इसकी पावर नहीं होगा, माफ कीजिएगा, ब्रैकेट में चार और बराबर कितना होगा। अब ब्रैकेट में है, ब्रैकेट हटाओगे तो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, पावर दो की पावर कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, दो की पावर, माफ कीजिए छः नहीं आठ हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, दो की पावर आठ हो जाएगी, मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ठीक है। अब याद रखना दो की पावर आठ हो जाएगी तो दो की पावर का आठ को इस तरह लिख सकते हैं, दो गुना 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 दो, दो दूनी चार, चार चौके आठ, आठ दूनी सोलह, ये भी कितना हो जाएगा, ये भी आपका सोलह आ जाएगा। और सोलह मल्टीप्लाई सोलह करोगे या फिर सोलह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ छप्पन होता है। ये आपका सिंपल सा था, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दो संख्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में है, उनमें से छोटी संख्या पचहत्तर है तो सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। पहली संख्या और दूसरी संख्या तीन और चार है। बोलता है सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो हमें पता है सबसे छोटी संख्या होगी पहली संख्या जो कि कितनी है, दो की पचहत्तर है, और ये पचहत्तर जो है किसके बराबर है, ये तीन अनुपात के बराबर है। एक अनुपात निकालोगे तो पचहत्तर बटा तीन आ जाएगा, तीन से काटोगे कितना आ जाएगा, पच्चीस आएगा, यानी एक अनुपात की वैल्यू पच्चीस है। तो क्या बोला है, सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, हमें पता है सबसे बड़ी संख्या क्या है, कौन सी है, दूसरी है, और दूसरी का अनुपात कितना है, चार है, तो एक अनुपात की वैल्यू हमारे पास पच्चीस है, तो चार से गुना कर दो कितना आ जाएगा, सौ आपके पास आ जाएगा, तो सौ इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बोलता है छह हजार के टीवी पर पंद्रह प्रतिशत का बट्टा दिया जाए तो बताइए टीवी का विक्रय मूल्य क्या होगा। यहां से सिंपल कर सकते हो, सीधा निकालो कि छह हजार का पंद्रह प्रतिशत, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत निकालो, पंद्रह प्रतिशत जो भी आपके पास हैगा उसे माइनस कर दो छह हजार में, या इससे भी छोट सिंपल कर सकते हो कि हमें पता है टीवी का मूल्य था सौ प्रतिशत, उसमें से हमने जो है बोला पंद्रह प्रतिशत का बट्टा दे दिया, तो सौ में से पंद्रह प्रतिशत माइनस कर दो, बट्टा दे दिया, बचा कितना पचासी प्रतिशत। अब पचासी प्रतिशत जो है ये रियल वैल्यू है, या फिर कह सकते हैं इसका विक्रय मूल्य है किसका, टीवी का। तो सीधा है छह हजार का कितना, पचासी प्रतिशत निकालो, आंसर सीधा आपके पास आ जाएगा। तो छह हजार का पचासी प्रतिशत बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो कटा, पचासी गुणा छः कर दो, ठीक है, एक जीरो आपका कैरी आ जाएगा, छः करा एक जीरो कैरी आ गया, छः पंजे तीस होते हैं, तीस और तीन कैरी आ गया, आठ छः के अड़तालीस होते हैं, अड़तालीस तीन कितने होते हैं, इक्यावन होते हैं, तो इक्यावन सौ, इक्यावन सौ इसका राइट आंसर आएगा। कितना, छः हजार का टीवी पंद्रह प्रतिशत का बट्टा देंगे तो विक्रय मूल्य कितना होगा, इक्यावन सौ रुपये होगा। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, x की उम्र 36 वर्ष है, y की उम्र 16 वर्ष है, कितने वर्षों बाद जो है x की उम्र y की उम्र की दुगनी हो जाएगी, यानी x की उम्र जो है दो गुना हो जाएगी y से।
एक्स की उम्र वाई की उम्र छत्तीस वर्ष, सोलह वर्ष, एक साल ऐड करेंगे तो कितनी हो जाएगी, सैंतीस हो जाएगी, ये क्या सत्रह हो जाएगी। दूसरा ऐड करेंगे ये बराबर नहीं, दुगनी नहीं हुई, यानी एक साल बाद नहीं होगी। फिर दो साल बाद करेंगे अठतीस हो जाएगी, कितनी अठारह हो जाएगी, दो साल बाद भी नहीं हुई। तीन साल करेंगे उनतालीस हो जाएगी, कितनी उन्नीस हो जाएगी, ये भी नहीं हुई। चार साल बाद करेंगे तो चालीस और कितनी हो जाएगी, बीस हो जाएगी, कितनी होगी, एक्स से दुगनी हो गई। तो क्या होगा, चार साल बाद जो है एक्स की उम्र जो है बाईस से दो गुना हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर पंद्रह है, यदि ब्याज की दर पांच प्रतिशत है और समान समय जो है दो वर्ष का, तो मूलधन आपको ज्ञात करना है। जब भी चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज का अंतर दिया हो, ठीक है, अंतर दिया हो, याद रखा चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया हो और दो वर्ष के लिए या तो आपसे पूछे दर या आपसे पूछे अंतर या कुछ भी आपसे पूछे, तो आपको एक फॉर्मूला लगाना है दो वर्ष के लिए, स्पेशल दो वर्ष के लिए अंतर वाले में। इसमें दो वर्ष के लिए फॉर्मूला आपका लगता है difference equal to P R square upon hundred का स्क्वायर। ये फॉर्मूला याद रख लो, ये आपके काम आएगा जब भी डिफरेंस आपसे बोला रहेगा। इस फॉर्मूले को याद रखो, डिफरेंस आपके पास कितना है, डिफरेंस हमारे पास पंद्रह है, डिफरेंस हमारे पास पंद्रह है, पी हमें ज्ञात करना है, बराबर है कितना हो जाएगा, बराबर है आपका पी हो जाएगा, पी हमें पता नहीं है, आर हमारे पास पांच है, यानी पांच का स्क्वायर कितना हो जाएगा, पांच गुना पांच गुना पी, और सौ का कितना हो जाएगा, सौ गुना सौ हम कर देते हैं, ठीक है। पांच से काटो बीस आया, फिर पांच से काटो चार आया, ठीक है, चार आया, चार को मल्टीप्लाई करोगे चार पंजे साठ होते हैं, और साठ को मल्टीप्लिकेशन करोगे सौ से, ये सौ आपका फिर से मल्टीप्लाई चल जाएगा, तो सौ से मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, छह हजार आपका हो जाएगा। तो क्या हुआ, मूलधन कितना था, छह हजार रुपये था, सिंपल आपके पास ज्ञात हो गया। और वीडियो को फिर से बोल रहा, वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से सभी दोस्त वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नब्बे मीटर लंबी रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पुल को दस सेकंड में पार करती है, तो पुल की लंबाई क्या होगी। सीधा बहत्तर मीटर बहत्तर किलोमीटर प्रति सेकंड दिया हुआ है, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ, इसे कन्वर्ट करेंगे किसमें, मीटर पर सेकंड में, तो बहत्तर गुना पाँच बटा अठारह आपका हो जाएगा। और अट्ठारह चौके, अठारह चौके कितने होते हैं, बहत्तर होते हैं, और पाँच गुना बीस कर, पाँच गुना दो करोगे, पाँच गुना चार करोगे कितना, बीस हो जाएगा, बीस मीटर पर सेकंड। ये हमारे पास मीटर पर सेकंड में वैल्यू आ गई। तो चाल इक्वल टू दूरी बटा समय। और दूरी हमें याद करनी है, ठीक है, एक दूरी हमें दी हुई है किसकी, रेलगाड़ी की, पुल की भी दूरी याद करनी है, तो चाल इक्वल टू क्या हो जाएगा, चाल मल्टीप्लाई दूरी आपका, माफ करिए चा, चाल मल्टीप्लाई समय आपका हो जाएगा। तो चाल हमारे पास है 20 और समय हमारे पास कितना है, समय हमारे पास 10 सेकंड का है, कितना हो गया ये 200 हो गया। और दूरी हमारे पास कितनी है, 90 की है, तो सीधा माइनस कर दो, 200 में 90 माइनस कर दो, ठीक है, 200 में 90 माइनस करा बचा कितना 110, तो 110 क्या होगा, 110 हमारे पास होगा पुल की लंबाई, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस आपके सामने है, 300 का 50 प्रतिशत का 5 प्रतिशत कितना होगा। यहां सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बताए 300 का 50 प्रतिशत कितना होता है, 350 यानी 300 का आधा कितना होगा वो आपका 50 प्रतिशत होगा। हमें पता है 300 का 50 प्रतिशत होता है 150, तो सीधा 150 का कितना 5 प्रतिशत निकाल लो, कंफ्यूजन नहीं होना है। जीरो से जीरो कटा, ठीक है, 5 से कटा 2, 2 से काटोगे 15 तो आपको पता है 7.5 आएगा, कितना 7.5 ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 40 चेक करते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 है सोलह सोलह ए प्लस सोलह बी इक्वल टू अड़तालीस है, तो ए तथा बी का औसत ज्ञात कीजिए। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, पर किस तरह आप करोगे यह डिपेंड आप पर करता है। देखिए सोलह ए प्लस सोलह बी बराबर है अड़तालीस, ठीक है, इतना कर लिया। अब हमें पता है यहाँ सोलह यहाँ सोलह, सोलह कॉमन निकाल लेते हैं, सोलह कॉमन निकाल लिया, ए प्लस बी आपके पास हो गया बराबर है अड़तालीस हो गया। सोलह दूसरी साइड ले जाओ तो सोलह आपका बटा में चल जाएगा और सोलह से अड़तालीस कट जाएंगे, कितने से कटेंगे, सोलह और अड़तालीस कट जाएंगे, सोलह से अड़तालीस होते हैं, तीन से कट गया, A plus B equal to तीन है, यानी ए प्लस बी यानी पहली संख्या पर दूसरी संख्या, ठीक है, इसे मान सकते हैं पहली संख्या ये दूसरी संख्या है, पहली संख्या प्लस दूसरी संख्या का योग कितना है, ठीक है, पहली संख्या और दूसरी संख्या का योग कितना है, तीन है। अगर योग तीन है, ठीक है, दो संख्या का योग तीन है तो इसका औसत क्या हो जाएगा, ठीक है, औसत क्या हो जाएगा, ठीक है, दो संख्याओं का योग तीन है तो औसत कितना हो जाएगा, तो दो संख्या आपके पास दी हुई है, औसत जितना भी आप माफ कीजिए योग जितना भी है बटा दो कर दो, ठीक है, ये आपके पास एवरेज निकल जाएगी। जितनी भी संख्या आपके बोली होगी उसे जो है बटा कर देना है, किसके साथ, किसके साथ बटा कर देना है, योग के साथ, योग के साथ बटा कर देना है। तो दो संख्या हमारे पास दी हुई है, बटा हमने दो कर दिया तो कितना हो जाएगा, एक पॉइंट पांच आपका हो जाएगा। तो कौन सा राइट रहेगा, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस चेक करिए। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, ए बी सी की औसत आयु 25 वर्ष है तथा उनकी आयु का अनुपात तीन पाँच सात है, ए की आयु क्या होगी। सिंपल था है, ए बी सी कितना तीन पाँच सात, आयु कितनी है? 25 वर्ष। 25 वर्ष क्या है? ये औसत है। कितनों की है? तीन बंदों की है। तीन बंदों की औसत 25 है, तीन बंदों की योग कितना हो जाएगा? ठीक है, आयु का योग कितना हो जाएगा? मल्टीप्लाई तीन कर दो औसत में, ठीक है, तीन बंदे बोलो तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, टोटल योग कितना आ जाएगा? 75। तो ये आयु का योग कितना आ गया? आयु का योग हमारे पास 75 आ गया। अब आयु का योग तो हमारे पास 75 आ गया, अनुपात हमारे पास दिया हुआ है, तो अनुपातों का भी योग निकाल दो और इनके साथ आपको क्या करना है, इनके साथ जो है आप x मान लो, ये तीन एक्स, पांच एक्स और सात एक्स हो गए, और इनका आयु का, माफ करिए, अनुपातों का योग निकाल लो, कितने हो जाएगा? पांच तीन आठ, आठ तीन कितने, माफ करिए आठ सात कितने, पंद्रह हो गए। तो पंद्रह एक्स बराबर कितने के हैं? ये सत्रह एक्स, यानी तीन बंदों के अनुपातों का योग पंद्रह है, उनकी आयु का पचहत्तर है, तो x एक x यानी x बराबर कितना हो जाएगा? पचहत्तर बटा पंद्रह, और पंद्रह पंजे पचहत्तर, तो x आपके पास कितना आ गया? पाँच आ गया। तो x की वैल्यू हमारे पास ज्ञात होगी और a हमसे पूछा हुआ है, तो a कितना है? तीन एक्स है, यानी तीन मल्टीप्लाई पाँच हो जाएगा, पाँच से कितने? पंद्रह, यानी पंद्रह की आयु, माफ कीजिए a की आयु कितनी हो जाएगी? A की आयु पंद्रह हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर बतालीस है, एक तीन सात और पंद्रह। देखोगे यहाँ पर दो का गैप है, फिर देखोगे चार का गैप है यानी दुगना हो गया, फिर यहाँ पर देखोगे आठ का गैप है यानी आठ का दुगना हो गया। अब आठ का दुगना करोगे सोलह होता है, सोलह प्लस पंद्रह, पंद्रह पंद्रह सो, पंद्रह पंद्रह तीस प्लस एक कितने? इकतीस। तो यहाँ क्या आएगा? यहाँ पर आपके इकतीस आएंगे, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक विद्यार्थी 40 अंक प्राप्त करता है और 40 अंकों से फेल हो जाता है और पास होने के लिए उसे जो है 40% अंक चाहिए, तो कुल अंक कितने थे परीक्षा में? और कंफ्यूजन नहीं होना है। उसने प्राप्त कितने करे? 40 अंक करे, और फेल कितने अंक से हुआ? 40 अंकों से फेल हो गया। 40 प्लस 40 कितने होते हैं? 80 होते हैं, यानी उसे पास होने के लिए टोटल कितने अंक चाहिए थे? 80 अंक चाहिए थे। और उसे प्रतिशत में पास होने के लिए कितने अंक चाहिए थे? 40% पास होने के लिए चाहिए थी, चाहिए थे। अब ये 40% है कितने के बराबर है? 80 अंकों के बराबर है। तो 1% निकाल लो, तो 1% कितना निकल जाएगा? 80 बटा चालीस निकल जाएगा। ठीक है, ये 1% के लिए है। हमें टोटल निकालने हैं, टोटल निकालने हैं तो गुणा 100 कर दो, यानी 100% आपके पास निकल जाएगा। जीरो से जीरो कटा, चार से कटा, आठ आ गया दो, दो से मल्टीप्लाई करा सौ को, तो टोटल कितना? 200 अंक थे। कितने थे परीक्षा में? 200 अंक थे। उसने प्राप्त करे कितने? 40 अंक, तो कितने से फेल हो गया? 40 अंकों से फेल हो गया। और पास होना होता तो उसे अंक 80 अंक प्राप्त करने पड़ते।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या 180 है, यदि छात्राओं की संख्या बहत्तर है तो बताइए लड़कों की संख्या, या फिर यहाँ लड़कों की जगह आपको जो है छात्र की संख्या, ठीक है, छात्र का प्रतिशत क्या होगा। अब छात्राएं बोल बोल रहा है तो छात्राएं मीनिंग होता है लड़कियां यानी गर्ल्स। तो याद रखिएगा टोटल 180 विद्यार्थी हैं, ठीक है, टोटल यहाँ पर टोटल कितने हैं, टोटल 180 स्टूडेंट है, जिसमें से गर्ल्स जो है, ठीक है, गर्ल्स जो है कितनी है, बहत्तर हैं। तो लड़के कितने होंगे, लड़के निकालो कितने होंगे, बहत्तर में माइनस करो 180, माफ करें 180 में माइनस करो बहत्तर, कितना आया 108, यानी लड़के हैं 108 प्रतिशत में कन्वर्ट करोगे 108 बटा 180 गुणा 100, क्या गुणा 100, जीरो से जीरो कटा, 18 से आपका क्या कटेगा, 18 छिके 108 होते हैं, 18 छिके 108 होते हैं तो 6 से कटा और 60 गुणा 10 कितने, 60 प्रतिशत आपके पास राइट आंसर आगे कितने, 60 प्रतिशत होगा। लड़कों की संख्या जो है 108 है, जो कि कितने के प्रतिशत के बराबर है, 60 प्रतिशत के बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह छोटी से छोटी संख्या संख्या जिसे 12, 15, 20, 24 से भाग देने पर प्रत्येक दशा में चार शेष बचे। अब सिंपल है, यहाँ चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पहले वाले ऑप्शन से सब सबको भाग करो, जिससे भाग हो रहा है बस वही अंक आपको लेना है, उससे डिवाइड करना है। बारह को 120 से डिवाइड करेंगे तो ये टोटल कट जाएगा, कोई शेष नहीं बचेगा, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका नहीं होगा। बारह को डिवाइड करोगे 24 से तो 10 से कटेगा, चार शेष बचेगा, यानी ऑप्शन नंबर एक आ रहा है। अब 12 को डिवाइड करोगे चौंतीस से, 124 से, माफ करिए 134 से, ये टोटल डिवाइड नहीं होगा और शेष चार नहीं बचेगा। उसी तरह 124 से करो तो 12 का दुगना होता है कितना, 12 का दुगना 24 होता है, ये टोटल कट जाएगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा। यानी ऑप्शन एक ही ऑप्शन बच रहा है जो 12 से डिवाइड पूरी तरह डिवाइड नहीं हो रहा, जिसमें चार शेष बचते हैं। और 15 से करोगे, माफ करिए 15 से डिवाइड करोगे तो 15 पंद्रह आठे आपके कितने होते हैं, 120 होते हैं, कितना बचता है, चार शेष बचता है, यानी यही आपका ऑप्शन नंबर भी राइट होगा। यहाँ हमेशा ही आपको जो है थोड़ा सा दिमाग लगाना है और सभी ऑप्शन डिवाइड नहीं करने, एक ऑप्शन करना है, अगर एक और बच जाता है तो एक और जिस तरह से, ठीक है, क्या करना है, पहले मैंने पंद्रह से करा, ठीक है, इसमें पंद्रह से मान लो कि 24 भी डिवाइड हो गया, चार शेष बचे, इसमें 34 भी डिवाइड हो गया, चार शेष बचे, और ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी कट गए। तो सीधा आपको 15 से करना है, 15 से अगर डिवाइड हो जाएगा 124 और चार शेष बचेंगे और ये भी शेष बच जाएंगे, या ऑप्शन नंबर दो में मैक्सिमम कोई शेष नहीं बचता, एक आंसर आपको मिल जाता है।
अब जल्दी से बताइए जनरल साइंस के, माफ कीजिए मैथमेटिक्स के 15 में से कितने क्वेश्चन आपका राइट थे। वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से वीडियो को दोस्तों लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर, माफ कीजिए क्वेश्चन नंबर 46 की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको बोला है Q R T dash Q S T, माफ करिए Q S dash R Q dash T R dash Q T S T R, यानी आपको डैश किया फिर आपको ये पूरा आपको लिखना है। यानी पहले तो आपको पता है क्या आएगा, क्यू आएगा, उसके बाद आपको पता है एस आएगा, उसके बाद आपको पता है टी आएगा, उसके बाद आपको पता है लास्ट में आर आएगा। यहाँ पर क्वेश्चन सिंपल था, पर एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन भी कभी डाल देता है जो कि ऑप्शन नंबर में डी में दिया गया। अब क्वेश्चन नंबर सैंतालीस आपके सामने है, लाइटिंग इन सन, प्रकाश जो है सूर्य से संबंधित है, हीट जो है यानी ऊष्मा जो है किससे संबंधित होगी, लाइट सन से संबंधित है, हीट संबंधित होगी बिजली से, चंद्रमा से, अग्नि से या फिर ताप से। तो ऊष्मा हमें किससे प्राप्त होती है, अग्नि से प्राप्त होती है, ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, होम के लिए कोड यूज हो रहा है, शॉप के लिए, वर्क के लिए, स्मोक के लिए बताइए, S M O K E, smoke के लिए। एस के लिए कहा, एस के लिए 8 यूज हो रहा है। एम कहां पर है, एम यहां पर है, एम के लिए 4 यूज हो रहा है। अब ओ है, ओ यहां भी है, 5 यूज हो रहा है, यहाँ ओ भी यहाँ भी है, 5 यूज हो रहा है, यानी ओ के लिए 5 यूज हो रहा है, कंफर्म है, यहाँ भी है, 5 यूज हो रहा है। फिर आपका बचा क्या, के बचा, कितना बचा, के बचा, के के कहाँ पर है, के आपका यहाँ पर है, के के लिए क्या यूज हो रहा है, के के लिए 7 यूज हो रहा है। बचा ई, ई यहाँ पर है, ई के लिए 1 यूज हो रहा है, यानी चौरासी पाँच सौ इकहत्तर, चौरासी पाँच सौ इकहत्तर, माफ कीजिए के के लिए जो है 3 यूज हो रहा है, के के लिए 3 यूज हो रहा है, तो पाँच चौरासी पाँच सौ इकतीस का राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है एनवायरमेंट से नहीं बनाया जाने वाला शब्द कौन सा है। अब ध्यान से दीजिए इनमें से कौन सा शब्द जो है एनवायरमेंट से नहीं बनाया गया, तो ध्यान से देखिए एनवायरमेंट में ई भी है, एन भी है, टी भी है, आर भी है, इसमें ए का प्रयोग, ठीक है, इसमें ए नहीं है, ठीक है, ए नहीं है, यानी एक ऑप्शन नंबर ए हो गया जिसका इन्वायरमेंट नहीं बनाया सकता। फिर नेक्स्ट ऑप्शन चेक करो, एम भी है, ओ भी है, अवी का प्रयोग भी है, ई भी है, एम है, ई है, एन भी है, टी भी है, यानी ए भी शब्द बन सकता है। फिर E M I N E N T ये भी शब्द बन सकता है, एंटर भी बन सकता है क्योंकि ई भी है, एन भी है, टी, यानी कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा। एंट्रेस जो है, ठीक है, एंट्रेस जो है ये एनवायरमेंट से शब्द नहीं बनाया जाने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रीडम को इस तरह लिखा है तो इसे जो है लाइबिलिटी को या फिर लाइबिलिटी को किस तरह लिखेगा, तो सीधा कुछ नहीं करा, उल्टा कर दिया गया है। फ्रीडम लिखा हुआ, फ्रीडम का ए एम पहले, उसके बाद ये, उसके बाद ए, तो लाइबिलिटी।
तो एल सबसे पहले, माफ करिए, बाय सबसे पहले आएगा, फिर टी आएगा, फिर आर आएगा, फिर ई आएगा, फिर बी आएगा, फिर आई और एल, यानी L T R, L T R, L T R, E V, E V, E V, I L, I L, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिए दोस्तों जल्दी से बताइए 50 में से कितने क्वेश्चन आपके राइट थे। थोड़ा गला साफ नहीं था या फिर गला थोड़ा सा खराब था तो जल्दी से बड़ी जोर से नहीं बोल पाया हूँ, तो इसके लिए थोड़ा माफ़ कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों को ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।